राणावत डाइट में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ कुष्ठ रोग, गंडमाला और रक्त विकार, इससे काफ़ी लोग पीड़ित हैं, जिसमें मूलतः रक्त विकार से काफ़ी लोग पीड़ित हैं। अंग्रेजी दवाएं खाते हैं, पर वो दवाएं जब तक खाते हैं तब तक आराम मिलता है और धीरे धीरे अंग्रेजी दवाओं की ये स्थिति बनती है कि आज 20 मिलीग्राम है कोई दवा तो फिर 50 मिलीग्राम लेनी पड़ती है, या जो आज 50 ग्राम 50 मिलीग्राम जो गोली खा रहे हैं, हो सकता है पिचहत्तर से 100 मिलीग्राम की मात्रा बढ़ानी पड़ सकती है। तो उसमें बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऐसी बहुत सारी दवाएं आती है जो वाइसोलान टाइप की है, 5 मिलीग्राम से फिर 10 मिलीग्राम करनी पड़ती है। डेक्सोना टाइप की जो टैबलेटें हैं उनकी भी मात्राएं बढ़ानी पड़ती है, फिर वो बीमारी जाती नहीं और परेशान हो जाते हैं। तो रक्त विकार के लिए आयुर्वेदिक जो औषधि वैद्य जगत में काम में ली जाने वाली जो औषधि है वो मैं आपको बताऊंगा। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं Dr. Raghunath Singh Ranawat, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ जो रक्त विकार में कुष्ठ हो, गंडमाला हो या रक्त विकार से संबंधित जो भी दिक्कतें होती है उनमें व्यक्ति काफ़ी परेशान हो जाता है। तो अंग्रेजी दवाएं शूट नहीं करती है या खा खा के थक चुके होते हैं और उनके साइड इफ़ेक्ट से भी तो आप नहीं बच सकते हैं। तो उसके लिए आयुर्वेदिक में अनुपम औषधि है जो वैद्य जी काम में लेते हैं, वो है खदीरारिष्ट। नाम वापस सुन लीजिए, खदीरारिष्ट। कुष्ठ संबंधित हो, गंडमाला संबंधित हो या रक्त विकार हो, उसमें बहुत ही बढ़िया काम करती है। ये दवाई रोगी को देख के निर्धारण करना पड़ता है कि इसको कितने समय तक दिया जाना है और कौन सी मात्रा में देना पड़ेगा। इसलिए अगर आपको कोई कठिनाई हो तो आपके निकट जो वैद्यराज जी हैं उनसे मिलिए, उनसे सलाह कीजिए, ज़रूर आपको ये दवाई दी जाएगी। और आपको ये तीनों प्रकार की जो बीमारी बताई है उससे आपको मुक्ति मिलेगी। हो सकता है आयुर्वेदिक इलाज थोड़ा लंबा चले पर स्थायी इलाज होता है, आपके लिए बढ़िया फलदायी होगा। रक्त विकार जितने भी हैं वो सारे दूर होंगे। अगर आप कोई सार्थक टिप्पणी करेंगे तो सार्थक टिप्पणी का तो जवाब दूंगा। काफ़ी लोग हम व्हाट्सअप नंबर बताते हैं, फ़ोन करते हैं और वो आतुरता में रहते हैं कि उन्हें तुरंत जवाब दिया जाए। उन्हें ये स्थिति पता नहीं होती है कि हम तुम्हारे फ़ोन के लिए ही तो नहीं बैठे हैं ना, दूसरा का भी तो काम हाथ में होता है ना। और ऑनलाइन हो सकता है हम व्हाट्सअप पे हों तो जिन लोगों ने सशुल्क सेवा ली है मुझे हमें उनको जवाब देना होता है, तो हम उनके लिए होते हैं। फ़ोन काटना पड़ता है या फ़ोन तुरंत उठा के उन्हें मैसेज देना पड़ता है, पर कुछ लोग चिपक जाते हैं, बातूनी होते हैं बात करने के लिए, तो हम लंबी बात नहीं कर सकते हैं। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो के बाद में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।